श्री रामकृष्ण परमहंस की सचित्र संक्षिप्त जीवनी। दोस्तों, वीडियो के इस पांचवें पार्ट में आपका हार्दिक स्वागत है। श्री रामकृष्ण परमहंस ने बाद में अपने अनुभव को व्यक्त किया और कहा, माँ के दर्शन के अनुभव के बाद मुझे शायद ही लोगों की उपस्थिति का एहसास होता। लोग मुझे जीवंत व्यक्ति से ज्यादा चित्रों या परछाई जैसे लगते थे, इसलिए उनकी उपस्थिति में मुझे माँ के प्रति अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में बिल्कुल भी लज्जा या शर्म नहीं आती थी। मैं मुक्त मन से माँ के साथ बातचीत करता था, लेकिन जब माँ के दर्शन नहीं होने की वजह से बेहोश हो जाता तो भक्तों को आशीर्वाद देने वाली और निर्भय करने वाली माँ अनुपम तेजोमयी स्वरूप में मेरे सामने दिखती। वो मुस्कुराती, बातें करती, भरोसा और उपदेश देती। उसके बाद श्री रामकृष्ण परमहंस के जीवन में कई रोमांचक आध्यात्मिक अनुभवों की एक श्रृंखला शुरू हुई, चाहे वो समाधि की अवस्था में हो या जागृत अवस्था में। वो लगातार मां की उपस्थिति का अनुभव कर रहे थे और Ma kali की मूर्ति से बात कर रहे थे और कई अजीब संवेदनाओं का अनुभव करते हुए उनके अंतर्मन के रहस्य खुलने लगे, मानो एक के बाद एक पर्दे हट रहे हो, मानो जगदम्बा खुद गुरु बनके उनको ज्ञान, भक्ति, वैराग्य और प्रेम की दीक्षा दे रही हो, ऐसा उन्होंने अनुभव किया। ध्यान में बैठते ही उनके जोड़ों में सज्जड़ता आ जाती थी और ध्यान खत्म होके एक के बाद एक सामान्य होते थे। अक्सर जुगनू के झुंड जैसा प्रकाश उनकी नजरों के आगे तैरता था, तो कभी पिघली हुई चांदी के रस जैसी तेजस्वी लहरें हर तरफ देखते थे। वो मानो एक छोटे बच्चे जैसे बन गए और कहते, हे मां, मैं तो तेरी शरण में हूं, मुझे क्या करना या क्या बोलना वो तू ही मुझे सिखा दे। श्री रामकृष्ण परमहंस देवी की प्रतिमा के स्थान पर जीवंत जगदम्बा को देखने लगे। उस अनुभव का वर्णन करते हुए उन्होंने बाद में कहा था, मैं वास्तव में मेरे हाथ पर उनके श्वास का अनुभव करता था। उनके दिव्य स्वरूप की छाया मैंने कभी नहीं देखी।
एक छोटी सी कन्या जैसे आनंद से पायल की झंकार करती हुई माँ मंदिर की ऊपरी मंजिल पर जा रही है, ऐसी आवाज मैं ठीक मेरे कमरे में सुनता था। मुझे कोई भ्रम तो नहीं, ये जानने के लिए मैं कमरे से बाहर आता और माँ को मंदिर की ऊपरी मंजिल पर बिखरे बालों के साथ खड़े होकर कलकत्ता और गंगा की ओर देख रहे हैं, ऐसा दिखाई देता। दूसरी तरफ अपने गांव कामारपुकुर में श्री रामकृष्ण परमहंस के माताजी चंद्रामणि देवी ने लोगों से श्री रामकृष्ण परमहंस के पागल जैसे व्यवहार के बारे में सुना और उनके स्वास्थ्य की चिंता के कारण उन्हें कामारपुकुर बुलाया। अपनी मां के आग्रह पर श्री रामकृष्ण परमहंस दक्षिणेश्वर से कामारपुकुर आए। उस समय उनकी आयु 23 साल की थी, पर अब वो पहले के गदाधर नहीं रहे। कामारपुकुर में उनके भावावेश को देख के लोगों को बहुत आश्चर्य होता था। अब ऐसी सोच के साथ कि उनकी शादी करने से उनका मन उच्च भाव दशा से नीचे उतर के सामान्य हो जाएगा, दुल्हन की खोज शुरू की गई। दोस्तों, श्री रामकृष्ण परमहंस के पार्ट 5 को हम यहाँ विराम देते हैं। श्री रामकृष्ण परमहंस का शादीशुदा जीवन हम वीडियो के पार्ट 6 में देखेंगे। सभी पार्ट्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसका भी आनंद लीजिएगा। नमस्कार।